हेलो एवरीवन, Adhyayan Kaksh में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं social development की, यानी सामाजिक विकास की। इसी के साथ हम बात करने वाले हैं Erikson's theory of psychosocial development की। तो चलिए बिना किसी देरी से आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे social development की, यानी कि जो सामाजिक विकास है वो क्या है। तो हम सब जानते हैं कि हम सभी सामाजिक प्राणी हैं, हम एक सोसाइटी में रहते हैं, सोशल एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग बिहेव करते हैं, सोशल नॉर्म्स को फॉलो करते हैं। यदि हम आम शब्दों में कहें तो जो social development है, यानी कि जो सामाजिक विकास है, वो एक प्रोसेस है जिसके थ्रू कोई इंडिविजुअल वैल्यूज़, स्किल्स और बिहेवियर को लर्न करता है। मतलब कि सोसाइटी में रहने के लिए, दूसरों से इंटरेक्ट करने के लिए जो भी ज़रूरी है हर उस चीज़ को वो सीखता है और उसे अपनाता है। जैसे कि रिलेशनशिप बिल्डिंग हो गया, सोशल नॉर्म को समझना, कहाँ पर कैसे बिहेव करें, ऐसी बहुत सारी चीज़ें इसमें आती है। तो जो सामाजिक विकास है वो एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पर बच्चे सोसाइटी के बारे में लर्न करते हैं, मतलब कि जिस समाज में वो रहते हैं उसके बारे में सीखते हैं और समाज में कैसे रहें, कैसे एक्ट करें, इन बातों को वो लर्न करते हैं। तो जब हम बात करते हैं social development की, तो ये उसकी एबिलिटी होती है कि कैसे वो दूसरों के साथ इंटरेक्ट करता है। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं Erikson's theory of psychosocial development की। तो जो Erickson है वो काफ़ी फेमस है आइडेंटिटी क्राइसिस टर्म के लिए। ये जो टर्म है आइडेंटिटी क्राइसिस, ये इनके द्वारा दी गई है और इसके लिए वो काफ़ी जाने जाते हैं। इसी के साथ उन्होंने अपनी थ्योरी में सोशल इंटरेक्शन को काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है। इनके अनुसार किसी भी इंडिविजुअल की जो development होती है उसमें उसकी सोशल इंटरेक्शन और जो उसका एक्सपीरियंस है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इन्होंने development की आठ stages दी हैं जो कि इंडिविजुअल की ग्रोथ को और थ्रू आउट लाइफ जो चेंजेस आ रहे हैं उनके बारे में बताती है। इसमें जो मेन फोकस है वो सोशल इंटरेक्शन और उन कॉन्फ्लिक्ट्स पर रहता है जो कि डिफरेंट डिफरेंट stages पर अराइज होते हैं। उन्होंने कहा कि हर एक स्टेज पर हम एक डेवलपमेंटल क्राइसिस यानी कि एक डेवलपमेंटल कॉन्फ्लिक्ट को फेस करते हैं जो कि हमारी बाद की फंक्शनिंग को और जो आगे ग्रोथ होती है उसे इन्फ्लुएंस करती है। तो इन्होंने जो आठ stages दी वो है trust versus mistrust, autonomy versus shame, initiative versus guilt, industry versus inferiority, identity versus role confusion, intimacy versus isolation, generativity versus stagnation और लास्ट है ईगो इंटीग्रिटी वर्सेस डिस्पेयर।
तो जो Erickson है, इन्होंने कहा कि किसी भी इंडिविजुअल की development stages में होती है और हर एक स्टेज में वह एक क्राइसिस को यानी एक रुकावट को फेस करता है और यदि वो इस क्राइसिस को सक्सेसफुली रिजॉल्व कर लेता है तो एक हेल्दी personality की development होती है। तो मतलब कि उसमें एक पॉजिटिव हेल्दी development देखने को मिलती है और यदि वो ऐसा नहीं कर पाता तो एक नेगेटिव development होती है। चलिए अब हम वन बाय वन हर एक स्टेज के बारे में जान लेते हैं। हमारी फर्स्ट स्टेज है ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट। यह स्टेज जन्म से डेढ़ वर्ष तक होती है, मतलब कि ये हमारा इन्फेंसी वाला पीरियड है। यहाँ पर जो वर्चू है वो होप है और जो मेन टास्क है वो फीडिंग है। अब इस स्टेज में बच्चा काफ़ी छोटा है, यानी कि अभी वो इन्फेंट है, तो वो पूरी तरह से दूसरों पर डिपेंडेंट है। मतलब कि वो हर एक चीज़ के लिए, चाहे वो खाना हो, लव हो, सेफ्टी हो, हर चीज़ के लिए वो अपने पेरेंट्स पर, अपने केयर गिवर पर डिपेंडेंट है। अब इस स्टेज में यदि उसकी हर नीड का ध्यान रखा जाए, उसे केयर मिले, प्यार मिले, मतलब कि उसको हर चीज़ सही से मिले, तो जो बच्चा होता है उसमें ट्रस्ट की भावना पैदा होती है। और यदि ऐसा ना हो, मतलब कि यदि उसे ये सब ना मिले, तो जो बच्चे होते हैं उनमें मिसट्रस्ट पैदा हो जाता है। मतलब कि अगर बच्चे का सही तरीके से ध्यान रखा जाए, उसे प्यार मिले, हर चीज़ उसे टाइम पर मिले, तो उनमें एक होप पैदा होती है, उनमें एक ट्रस्ट पैदा होता है कि उनके लिए कोई है। और यदि ये सब ना हो तो उनमें मिसट्रस्ट पैदा हो जाता है अपने सराउंडिंग के लिए। अब यदि जो बच्चा है, यदि वो ट्रस्ट डेवलप कर लेता है तो उसे सेफ और सिक्योर फील होता है, और यदि वो ऐसा नहीं कर पाता तो उसे फियर और डिसबिलीफ महसूस होते हैं। नेक्स्ट है stage two, autonomy versus shame and doubt. यह जो स्टेज है ये डेढ़ वर्ष से तीन वर्ष तक होती है, यानी कि ये अर्ली चाइल्डहुड का पीरियड है। यहाँ पर जो वर्चू है वो विल है और जो टास्क है वो टॉयलेट ट्रेनिंग है। अब इस समय के दौरान जो बच्चे होते हैं वो अपनी फिजिकल एक्टिविटीज़ पर, फिजिकल स्किल्स पर कंट्रोल करना चाहते हैं और साथ में सेंस ऑफ इंडिपेंडेंस को डेवलप करना चाहते हैं। तो इस समय के दौरान जो बच्चे होते हैं वो कुछ बेसिक चीज़ें खुद करने लगते हैं, कुछ सिंपल डिसीज़न लेने लगते हैं। तो इसलिए ये जो स्टेज है इसे मी डू इट स्टेज भी कहा जाता है। जैसे इस स्टेज के दौरान जो बच्चे होते हैं वो खुद अपने कपड़े सेलेक्ट करने लगते हैं, खुद शू वेयर करने लगते हैं, तो कुछ ऐसे काम वो क्या है खुद करने लगते हैं। इससे उनमें सेंस ऑफ इंडिपेंडेंस डेवलप होती है और साथ में वो ऑटोनॉमी फील करते हैं।
अब इस स्टेज का जो मेन टास्क है वो टॉयलेट ट्रेनिंग है। तो जो टॉयलेट ट्रेनिंग है वो बच्चों को हेल्प करती है सेंस ऑफ ऑटोनॉमी को डेवलप करने में। यदि उनकी टॉयलेट ट्रेनिंग अच्छे से हो जाती है तो वो ऑटोनॉमी फील करते हैं, और यदि ऐसा ना हो तो वो शेम महसूस करते हैं। मतलब कि यदि बच्चा इस चीज़ को सक्सेसफुली कर लेता है तो वो सिक्योर फील करता है, कॉन्फिडेंट फील करता है, और यदि वो ऐसा नहीं कर पाता तो वो सेल्फ डाउट और शेम महसूस करता है। नेक्स्ट है stage three, initiative versus guilt. यह जो स्टेज है ये तीन वर्ष से छः वर्ष तक होती है, यानी कि ये प्री स्कूल वाला पीरियड है, मतलब कि स्कूल जाने से पहले की एज है। अब इस समय के दौरान जो बच्चा है अभी वो प्री स्कूल में है तो वो नई नई चीज़ें एक्सप्लोर कर रहा है। तो यदि हम उन्हें एक्सप्लोर करने दें, इनिशिएटिव लेने दें, मतलब कि यदि हम अलाउ करेंगे, उन्हें एनकरेज करेंगे, तो जो बच्चा होता है उसमें इनिशिएटिव लेने की भावना पैदा होती है। मतलब कि वो अपने आप को कैपेबल समझते हैं, अपने आप को काबिल समझते हैं और दूसरों को लीड कर पाते हैं। और यदि वो ऐसा नहीं कर पाता तो उनमें क्या है, गिल्ट की भावना, सेल्फ डाउट की भावना रह जाती है। मतलब कि यदि हम उन्हें एक्सप्लोर करने देंगे, इनिशिएटिव लेने देंगे, तो जो बच्चे हैं उनमें इनिशिएटिव लेने की भावना पैदा होती है, वो खुद को काबिल समझने लगते हैं। और यदि हम ऐसा नहीं करते, हम उन्हें रोकेंगे, तो उनमें गिल्ट की भावना आ जाती है। नेक्स्ट है stage four, industry versus inferiority. यह जो स्टेज है यहाँ पर बच्चा छः से बारह साल का होता है, मतलब कि ये स्कूल एज वाला पीरियड है। यहाँ पर जो वर्चू है वो कॉम्पिटेंसी है और जो मेन टास्क है वो स्कूल है। अब इस समय के दौरान जो बच्चा है वो स्कूल जाना शुरू करता है, दूसरों के साथ इंटरेक्ट करता है, तो बच्चों में सेंस ऑफ प्राइड पैदा होने लगता है। अब बच्चा स्कूल में है तो उसमें स्पोर्ट्स, एकेडमिक, बहुत सी एक्टिविटीज़ में कॉम्पिटेंसी की भावना पैदा होती है। यदि ऐसा ना हो तो जो बच्चा है वो इन्फीरियर फील करने लगता है। मतलब कि यदि बच्चा इस स्टेज में सक्सेसफुल हो जाता है तो उसमें कॉम्पिटेंस की भावना उत्पन्न होती है, और यदि वो ऐसा ना कर पाए तो वो खुद को इन्फीरियर फील करने लगता है। नेक्स्ट है stage five, identity versus role confusion. यह जो स्टेज है यह आपकी बारह से उन्नीस वर्ष तक होती है, यानी कि ये एडोलसेंस वाला पीरियड है। इस पीरियड को टीनेज पीरियड भी कहा जाता है। अब यहाँ पर जो वर्चू है वो फिडेलिटी है और जो मेन टास्क है वो सोशल रिलेशनशिप्स है। अब इस स्टेज के दौरान जो बच्चा है वो बहुत सी सोशल रिलेशनशिप्स को फॉर्म करता है। ये जो स्टेज है इसे आइडेंटिटी क्राइसिस की स्टेज भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो बच्चा है वो आइडेंटिटी फॉर्म करने की कोशिश करता है। वो यह जानना चाहता है कि वो कौन है, लाइफ में वो क्या करेगा, मतलब कि ऐसी बहुत सारी चीज़ों से वो डील कर रहा होता है। तो ये जो स्टेज है इसे आइडेंटिटी क्राइसिस की स्टेज भी कहा जाता है।
अब इस स्टेज के दौरान वो खुद की आइडेंटिटी को डेवलप करता है, जो कि उसकी development को, उसके बिहेवियर को थ्रू आउट लाइफ इन्फ्लुएंस करती है। अब यदि वो इस टास्क को सक्सेसफुली कंप्लीट कर लेता है, इसमें वो सक्सेसफुल हो जाता है, तो वो एक स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ आइडेंटिटी को डेवलप करता है। और यदि वो ऐसा ना कर पाए, मतलब कि आइडेंटिटी फॉर्म ना कर पाए, तो वो कंफ्यूजन में रहता है, मतलब कि उसे रोल कंफ्यूजन हो जाती है। नेक्स्ट है स्टेज 6, इंटीमेसी वर्सेस आइसोलेशन। यह जो स्टेज है ये आपकी 19 से 45 तक होती है, मतलब कि ये आपका यंग अडल्टहुड वाला पीरियड है। यहाँ पर जो वर्चू है वो लव है और जो मेन टास्क है वो रिलेशनशिप्स है। अब इस स्टेज के दौरान जो इंडिविजुअल है वो बहुत सी रिलेशनशिप फॉर्म करता है, मतलब कि जो पर्सन है वो दूसरों के साथ इंटीमेट लविंग रिलेशनशिप फॉर्म करते हैं। जो आपकी शादी वगैरह है वो इसी स्टेज के दौरान होती है। अब यदि इंडिविजुअल इन सबको कर पाता है, मतलब कि यदि वो यहाँ पर सक्सेसफुल होता है तो स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप फॉर्म होते हैं। और यदि ऐसा ना हो, मतलब कि यदि जो इंडिविजुअल है वो रिलेशनशिप फॉर्म ना कर पाए तो वो अकेला फील करता है, मतलब कि लोनली फील करता है और आइसोलेशन में रहता है। नेक्स्ट है स्टेज 7, जनरेटिविटी वर्सेस स्टैग्नेशन। तो ये जो स्टेज है ये आपकी 45 से 65 की एज तक होती है, मतलब कि ये मिडिल अडल्टहुड का पीरियड है। अब यहाँ पर जो वर्चू है वो केयर है और जो मेन टास्क है वो वर्क एंड पेरेंटहुड है। अब इस स्टेज में जो इंडिविजुअल है यदि वो अपने काम को, पेरेंटहुड के रोल को अच्छे से पूरा कर पाता है और दूसरों की development में कंट्रीब्यूट करता है, मेंटर करता है, अपने बच्चों की सही से देखभाल कर पाता है, अपनी नेक्स्ट जनरेशन को वो गाइड कर पाता है, तो उसमें जनरेटिविटी की भावना डेवलप होती है। और यदि वो ऐसा नहीं कर पाता तो उसकी लाइफ में स्टैग्नेशन आ जाती है, मतलब कि एक ठहराव आ जाता है। लास्ट है stage 8, ego integrity versus despair. तो ये जो स्टेज है ये लाइफ का मैच्योर फेज है, तो मतलब कि 65 की एज के ऊपर का जो टाइम पीरियड है वो आपका इस स्टेज में आता है, मतलब कि ये आपकी ओल्ड एज का पीरियड है। अब इसका जो वर्चू है वो विजडम है और इसका जो मेन टास्क है वो रिफ्लेक्शन ऑन लाइफ है। तो इस स्टेज के दौरान जो इंडिविजुअल होते हैं वो अपनी लाइफ पर रिफ्लेक्ट बैक करते हैं, मतलब कि अपनी लाइफ में पीछे देखते हैं कि उन्होंने क्या किया, जो किया वो सही था या फिर नहीं था। तो वो ऐसी चीज़ें सोचते हैं और ये देखते हैं क्या वो आज खुश हैं, सेटिस्फाइड हैं या फिर वो कुछ चीज़ रिग्रेट कर रहे हैं। तो यदि सब कुछ ठीक रहा हो, आज आप खुश हो, तो आपको एक सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन मिलती है। और यदि ऐसा ना हुआ हो, आप क्या है रिग्रेट कर रहे हो कि मैंने ऐसा क्यों किया या फिर ऐसा क्यों नहीं किया, तो आप क्या है निराशा को महसूस करते हो, मतलब कि डिस्पेयर को फील करते हो।
इसी के साथ आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।